To PRATAP CLASSES। दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 30 NOVEMBER 2022 और 30 NOVEMBER 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। स्टार्ट करते हैं और इससे पहले सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करते रहना और जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नहीं है तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास लगे बेल आइकन का घंटा दबाएं ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। USIC international railway sports association table tennis championship में भारतीय टीम का दबदबा रहा। इसका आयोजन कहां पर किया गया? इसका आयोजन जयपुर के अंदर किया गया। भारतीय मुक्केबाजों ने यूथ वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। कनाडा ने किस देश को हराकर पहला डेविस कप का खिताब जीता? तो कनाडा ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला डेविस कप का खिताब जीता। राष्ट्रीय कैडेट कोर ने चौहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया? ये बनाया है 27 NOVEMBER को। ई ग्राम स्वराज और ऑडिट ऑनलाइन ने ई गवर्नेंस के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार के तहत कौन सा पुरस्कार जीता? स्वर्ण पुरस्कार। और 2023 गणतंत्र दिवस समारोह में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? ये होंगे मिस्र के राष्ट्रपति। और भारतीय नौसेना के द्वारा तीसरा सबसे बड़ा सर्वेक्षक पोत इक्षक किस शहर में लॉन्च किया गया? ये किया गया चेन्नई शहर में लॉन्च किया गया। और किस महिला पैरा ओलंपिक विजेता ने निक्षय पहल की राष्ट्रीय दूत नियुक्त किया? वो किया है दीपा मलिक को। और एरो इंडिया 2023 तेरह से 17 फरवरी 2023 तक किस शहर में इसका आयोजन किया जाएगा? ये किया जाएगा बेंगलुरु शहर में। कल आपको क्विज नहीं मिली क्योंकि कल टाइम नहीं था। पीडीएफ आज की और कल वाले की पीडीएफ मैं एक साथ है टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तो आज एक साथ आज शाम को आपको टेलीग्राम दोनों की पीडीएफ है एक साथ मिल जाएगी। तो ये कल के क्वेश्चनों का रिवाइज था। अब स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए पहला क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्री को राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? स्टार लगा लेना, आगे Cet के एग्जाम में जरूर आपका ये क्वेश्चन छपेगा। तो किस केंद्रीय मंत्री को राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और वो हैं डॉक्टर संजीव कुमार बालियान। कौन है? डॉक्टर संजीव कुमार बालियान है। इनको हाल ही केंद्रीय मंत्री और इनको राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखो पूरी डिटेल। केंद्रीय पशुपालन, मत्स्य पालन और डेयरी राज्य मंत्री हैं डॉक्टर संजीव कुमार बालियान ने देश में दूध उत्पादन में अनुकरणीय योगदान के लिए कृत्रिम गर्भाधान को शामिल किसानों, सहकारी समितियों और तकनीशिनियों को राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार है प्रदान किया गया। यह पुरस्कार 26 नवंबर 2022 को डॉक्टर बाबू राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र बेंगलुरु कर्नाटक में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस समारोह के दौरान प्रदान किया गया। यह आपको मैंने बताया था, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस है वो 26 नवंबर को बनवाया गया। इसी दिवस के उपलक्ष्य पर क्या है, बेंगलुरु कर्नाटक में ये ये पुरस्कार इनको प्रदान किया गया। किसको? राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है। किसको? ये है हमारे केंद्रीय पशुपालन मत्स्य पालन मंत्री हैं डॉक्टर संजीव कुमार है बालियान को। ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैनिक अभ्यास हरिमाऊ शक्ति 2022 शुरू हुआ है? हाल ही में भारत और किस देश के बीच में संयुक्त सैनिक अभ्यास हरिमाऊ शक्ति 2022 शुरू हुआ है? भारत और ये हुआ है मलेशिया के बीच में। किसके बीच है? भारत और है मलेशिया के बीच। देखो, भारत और मलेशिया का संयुक्त सैनिक अभ्यास हरिमाऊ शक्ति 2022 आज से मलेशिया के पुलिंग कलांग में शुरू हुआ है, यानी कि ये 28 नवंबर से स्टार्ट है और ये 12 दिसंबर तक चलेगा। ये देखो, ये 12 दिसंबर तक चलेगा। कहाँ पर शुरू हुआ? मलेशिया के पुलही कलांग में ये शुरू हुआ। रक्षा मंत्रालय के अनुसार हरिमाऊ शक्ति से भारत और मलेशिया की सेनाओं के बीच में रक्षा सहयोग बढ़ने में मदद मिलेगी। ये आपको ध्यान रखना है और ये जितने भी अभ्यास हो चुके हैं इनको आप अलग से याद रखना है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर है पूछा जाता है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि भारत और मलेशिया के बीच में हरिमाऊ शक्ति 2022 का आयोजन किया जा रहा है। तीसरा क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में युद्ध खेल ऑस्ट्रिया हिंद 22 संयुक्त सैन्य अभ्यास किस राज्य में शुरू हुआ है? ये हुआ है राजस्थान के अंदर। बाकी कल आपको Nanak classes Rajasthan current affairs की जो हमारी क्लास होती है उसमें पूरी डिटेल आपको बता दी गई है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में युद्ध खेल ऑस्ट्रिया हिंद 22 संयुक्त सैन्य अभ्यास किस राज्य में शुरू हुआ? राजस्थान के अंदर शुरू हुआ है। देखो पूरी डिटेल, ऑस्ट्रेलिया और भारत की सेनाओं के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रिया हिंद 22 है जो 28 नवंबर को राजस्थान में शुरू हो चुका है और यह सैन्य अभ्यास राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में होगा। तो ये आपको पता ही है, महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू होगा। और रक्षा मंत्रालय ने कहा कि आस्ट्रा हिंद के तहत यह पहला अभ्यास है जिसमें दोनों देशों की सेनाओं के सभी हथियारों और सेवाओं की भागीदारी होगी। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और राजस्थान में जब जब कोई भी अभ्यास होता है वो एग्जाम में जरूर है पूछा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो भारत और है ऑस्ट्रेलिया के बीच में। चौथा क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? वो बनी है पीटी उषा। कौन बनी है? पीटी उषा है जो भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। देखो, महान एथलीट पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ आईओए का अध्यक्ष चुना गया। वो भारतीय ओलंपिक संघ के पिचानवे साल के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली ओलंपिक ये बन चुकी है। पीटी उषा एशियाई खेलों में चार स्वर्ण पदक है और सात इसमें पदक इसने जीत चुकी है। ये ध्यान रखना है कि भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष चुनी गई है पी पीटी उषा। और मैंने आपको एक बात और बताई थी कि जुलाई 2022 में पीटी उषा को राज्यसभा सदस्य के लिए नामित किया गया। ये भी आपको ध्यान रखना है कि जुलाई 2022 में पीटी उषा को राज्यसभा सदस्य नामित किया गया था। ये मैंने आपको उस समय चर्चा यानी कि पूरी डिटेल उस समय आपको बताई थी। अगला क्वेश्चन देखो, किस खिलाड़ी के, किस टीम के खिलाड़ी बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम है कर लिया है? यानी कि किस टीम के खिलाड़ी हैं ऋतुराज गायकवाड़, इन्होंने एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। और ये हैं महाराष्ट्र टीम के खिलाड़ी। किस टीम के? महाराष्ट्र के। देखो, विजय हजारे ट्रॉफी के एक मैच में महाराष्ट्र के बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम है कर लिया। 28 नवंबर को महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश के बीच में खेले गए एक मैच में ऋतुराज गायकवाड़ ने एक नो बॉल सहित सात छक्के जड़ दिए। बहुत बड़ी बात है ये, एक ओवर में सात छक्के लगाना, और इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। और इन्होंने क्या है, इसके बाद में ऋतुराज गायकवाड़ ने लिस्ट ए क्रिकेट में क्या है, रोहित शर्मा के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। तो अपने भारत में रोहित शर्मा है, उनके रिकॉर्ड की बराबरी कर ली। और ये आपको ऋतुराज गायकवाड़ का नाम आपको याद रखना ही रखना है। और सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम है कर लिया है। अब कई कल विद्यार्थी कई कमेंट कर रहे थे कि सर भारत में कौन क्या का वीडियो दीजिए, तो मैं आपको बता दूं अभी अगले मंथ में आपको पता है दिसंबर मंथ में एग्ज़ाम है सेकंड ग्रेड का, उसके बाद में जनवरी में आपको पता है सीईटी का एग्ज़ाम है। इससे पहले सीईटी का एग्ज़ाम होगा, क्योंकि सेकंड ग्रेड का जब एग्ज़ाम होगा तो उसमें राजस्थान करंट आएगा, इंडिया करंट उसमें नहीं आएगा। और जब सीईटी का एग्ज़ाम होगा तो उसमें आपको पता है इंडिया इंटरनेशनल का करंट आएगा, उसमें आपको पता है। उससे पहले पहले हम आपको अलग से पुरस्कार का वीडियो, खेल का वीडियो और भारत में कौन क्या योजना, सारे वीडियो आपको एक साथ उससे पहले पहले मिल जाएंगे। आप चिंता मत कीजिए, सब कुछ आपको मिलेगा। अभी बस एक महीना हो रहा है, उससे पहले पहले अभी कुछ नए अध्यक्ष और बनने जा रहे हैं, उसके साथ ही आपको साथ साथ में वो बन जाएंगे। उसके हिसाब से आपको क्या है, भारत में कौन क्या का वीडियो अलग से मिल जाएगा। तो आप चिंता मत कीजिए, सब आपके लिए सीईटी एग्जाम से पहले पहले ये सारे वीडियो आपको अलग अलग से मिल जाएंगे। तो निरंतर आप बने रहिए। तो देखिए छठा क्वेश्चन क्या है, लैंगिक हिंसा के खिलाफ केंद्र सरकार ने नई चेतना अभियान शुरू किया, इसकी शुरुआत कौन करेंगे? यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा क्या है, लैंगिक हिंसा के खिलाफ नई चेतना अभियान है वो शुरू किया गया और इसकी शुरुआत करेंगे गिरिराज सिंह। कौन करेंगे? गिरिराज सिंह। देखो केंद्र सरकार लैंगिक हिंसा के खिलाफ महिलाओं व लड़कियों को जागरूक करने के लिए एक माह का नई चेतना अभियान है शुरू कर रही है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह इसकी शुरुआत है करेंगे। बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि जो नई चेतना अभियान है वो महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ जागरूक करने के लिए है और इसकी शुरुआत गिरिराज सिंह करेंगे और महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के मौके पर यह अभियान है शुरू किया जाएगा। बस आपको इतनी डिटेल है याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, पिछले आठ वर्षों में भारत के दुग्ध उत्पादन में कितने मीट्रिक टन की भारी वृद्धि दर्ज की गई है? पिछले आठ वर्षों के समय में क्या है, भारत के दुग्ध उत्पादन में कितने मीट्रिक टन की भारी वृद्धि दर्ज की गई? ये की गई है तिरासी। कितने? तिरासी मीट्रिक टन की भारी वृद्धि दर्ज की गई है। देखो, भारत ने दुग्ध उत्पादन में पिछले आठ वर्षों में महत्वपूर्ण वृद्धि दर्ज की है, क्योंकि इसी दौरान दूध उत्पादन में तिरासी मिलियन टन की वृद्धि हुई है। ये आंकड़ा आपको याद रखना है। और प्रधानमंत्री मोदी ने दूध उत्पादन में वृद्धि पर है प्रसन्नता व्यक्त की और कहा कि एक जीवंत डेयरी क्षेत्र भी हमारी नारी शक्ति को मजबूत करने का शानदार है माध्यम है। ये आपको ध्यान रखना है। और भारत दूध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है और वैश्विक उत्पादन में तेईस परसेंट का योगदान है देता है। तो भारत में सबसे ज़्यादा आपको पता है उत्तर प्रदेश में दुग्ध होता है, उसके बाद में राजस्थान का दूसरा स्थान है। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखो, किस देश की फिल्म आगंतुक ने गोवा में आईएफएफआई के फिल्म बाजार खंड में प्रसाद डीआई पुरस्कार जीता है? अभी आपको पता है जो गोवा में तिरपनवें जो फिल्म महोत्सव चल रहा था उसका समापन हो चुका है। उसी के उपलक्ष्य में क्या है, किस देश की ये फिल्म है आगंतुक, इसको क्या है बाजार खंड में प्रसाद डीआई पुरस्कार जीता। ये है बांग्लादेश की। किसकी फिल्म है? बांग्लादेश की फिल्म है ये आगंतुक। ये नाम याद रखना है आपको। देखो, गोवा में तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में पाँच दिवसीय लंबे फिल्म बाजार खंड का समापन हो चुका है, जिसमें बांग्लादेश की फीचर फिल्म है आगंतुक को प्रसाद डीआई पुरस्कार का विजेता नामित किया गया और कन्नड़ फिल्म मिथ्या ने प्रसाद पोस्ट प्रोडक्शन अवार्ड है जीता। यानी कि एक कन्नड़ फिल्म है मिथ्या, इसने क्या है प्रसाद पोस्ट प्रोडक्शन अवार्ड जीता और ये बांग्लादेश की फिल्म है आगंतुक ने प्रसाद डीआई पुरस्कार विजेता इसको नामित किया गया है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद्रास बोटिंग क्लब की महिलाओं ने इक्यासीवां वार्षिक मद्रास कोलंबो रोइंग रेगाटा जीता। इसका आयोजन किस देश में किया गया? इसका आयोजन किया गया श्रीलंका में। कहाँ पर किया गया? श्रीलंका में। यानी कि मद्रास बोटिंग क्लब की महिलाएं हैं, उन्होंने इक्यासीवां वार्षिक मद्रास कोलंबो रोइंग रेगाटा जीता। इसका आयोजन श्रीलंका में किया गया। देखो थोड़ा याद ही रखना है बस। मद्रास बोटिंग क्लब की महिलाओं ने इक्यासीवां वार्षिक मद्रास कोलंबो रोइंग रेगाटा जीता, जो कोलंबो श्रीलंका में इसका आयोजन किया गया। इक्यासीवां वार्षिक मद्रास कोलंबो रोइंग रेगाटा 26 नवंबर 2022 को आयोजित किया गया और उन्हें अड्यार ट्रॉफी से सम्मानित किया गया था। ये बस आपको इतना ही याद ध्यान रखना है कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, श्रीलंका में इसका आयोजन किया गया। अगला केवाईसी, केवाईसी के अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने किस शहर में महत्वाकांक्षी पुनर्वास परियोजना का उद्घाटन किया है? केवाईसी के अध्यक्ष हैं मनोज कुमार, उन्होंने किस शहर में महत्वाकांक्षी पुनर्वास परियोजना का उद्घाटन किया? ये किया है उत्तराखंड का शहर है नैनीताल, वहां पर। देखो, खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवाईसी के अध्यक्ष है मनोज कुमार ने 28 नवंबर 2022 को उत्तराखंड के जिला है नैनीताल के वन परिक्षेत्र फतेहपुर हल्द्वानी के गांव चौसला में खादी और ग्रामोद्योग आयोग की महत्वाकांक्षी I R E H A B परियोजना का उद्घाटन किया। यानी कि इसका मतलब क्या है कि इन्होंने मधुमक्खियों के लिए कॉलोनियों, मधुमक्खी कॉलोनियों के लिए शहद निकालने का वितरण है इन्होंने शुरू कर दिया, इसका इन्होंने उद्घाटन किया। उन्होंने चौसला गांव में ग्रामीण हितग्राहियों को 330 मधुमक्खी बक्सों, मधुमक्खी कॉलोनियों और टूल किट के साथ साथ शहद निकालने वालों का वितरण भी किया है। ये आपको ध्यान रखना है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फिल्म ने 75 क्रिएटिव माइंड्स के लिए तिरपन घंटों का चैलेंज जीता? और वो फिल्म है डियर डायरी। कौन है? डियर डायरी एक फिल्म है, उसने क्या है 75 क्रिएटिव माइंड्स के लिए तिरपन घंटों का चैलेंज जीता है। देखो पूरी डिटेल, फिल्म डियर डायरी ने 75 क्रिएटिव माइंड्स के लिए तिरपन घंटों का चैलेंज जीता है। प्रतियोगिता ने पूरे भारत से चुने गए 75 रचनात्मक दिमागों को केवल तिरपन घंटों में भारत एट the rate सौ के अपने विचार पर एक लघु बनाने बनाने की चुनौती प्रदान की और तिरपन घंटों की समय सीमा के दौरान पांच लघु फिल्में बनाई गई थी। ये बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि डियर डायरी जो फिल्म है उसने पचहत्तर क्रिएटिव माइंड के लिए तिरपन घंटों का चैलेंज जीता है, इतना ही आपको याद रखना है। अब देखो पिछले वीडियो का क्वेश्चन है, फिक्की के द्वारा किस व्यक्ति को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से 2022 से सम्मानित किया गया? ये दिया गया है राजेंद्र पंवार। कल बहुत सारे विद्यार्थियों ने शानदार तरीके से जवाब दिए, उन सभी को तहे दिल से हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो आपके लिए क्वेश्चन फॉर you, पांच वर्ल्ड कप में स्कोर करने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी रोनाल्डो का संबंध किस देश से है? पुर्तगाल, स्पेन, न्यूयॉर्क, सिंगापुर। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और यस्टरडे देखो हमारी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो ये दिया हुआ है 25 से लेकर 28 अनुच्छेद में दिया हुआ है। और संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर, अंतर्गत रखा गया? तीन सौ क के अंतर्गत। और संपत्ति का जो मौलिक अधिकार है उसको कब समाप्त किया गया? चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत इसको समाप्त किया गया। और मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो वो है अनुच्छेद 24। बच्चों के शोषण से पूछे तो अनुच्छेद 24 आएगा, सीधा ही आपसे पूछे शोषण के विरुद्ध अधिकार तो आएगा 23 और 24 आ जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। अब देखो आपके लिए नेक्स्ट डोज जो मैंने भारत की इतिहास से संबंधित मैंने क्वेश्चन स्टार्ट कर दिए हैं। महावीर स्वामी का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? महावीर स्वामी का मूल नाम क्या था? और बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है क्या था? क्योंकि आगे आपको पता है सीटी का एग्जाम होगा, वहाँ पर राजस्थान का भूगोल, इंडिया का भूगोल, राजस्थान का इतिहास, सब उसमें टॉपिक सारे दिए हुए हैं। तो इन क्वेश्चनों के शानदार तरीके से आपको जवाब देने हैं। सारे विद्यार्थी जाते जाते वीडियो को लाइक शेयर किया करो। और आज शाम आपको आपको पूरे NOVEMBER महीने का निचोड़ ताबड़तोड़ रिवीजन शाम सात बजे आपको क्लास में मिलेगा। तो शाम सात बजे तैयार रहिए, पूरे NOVEMBER महीने का निचोड़ आपके सामने आने वाला है। मात्र मान के चलो 120 या 125 क्वेश्चन मैंने तैयार किए, लगभग आधा घंटे का टाइम उसमें लगेगा। तो उसके लिए आप शाम सात बजे रेडी रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।